हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी दोस्तों का आपके अपने YouTube चैनल कंपटीशन जोन में स्वागत है। अभी तक जिन दोस्तों ने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करें, ये वीडियो लाइक करें और ये वीडियो अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें। जैसा कि हम लोग पढ़ रहे हैं घटना चक्र से William Shakespeare को, जो प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन हैं उनको हम लोग बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। इसके पहले हम लोग चार पार्ट में वो वीडियोस आ चुके हैं, तो जिन दोस्तों ने अभी तक वो चार पार्ट चार पार्ट नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जा कर के वो चार वीडियो जो को देखें, जिससे आपको वो सारे क्वेश्चंस याद हो सकें। और या तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख लेते हैं, देख सकते हैं वो वीडियो, अथवा उन चार वीडियोज़ की लिंक इस वीडियो में लगी हुई है, तो आप लोग वहाँ से भी जा कर के आप लोग वो वीडियोज़ ज़रूर देख सकते हैं। तो जैसा कि हम लोग पढ़ चुके हैं पिछले चार वीडियोज़ में क्वेश्चन नंबर एक से 160 तक, आज हम लोग पढ़ेंगे अपना shakespeare का ये शायद अंतिम वीडियो होगा घटना चक्र से। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे जॉन मिल्टन को। तो आप लोग चैनल में इसी तरह बने रहें और हमारा साथ देते रहें। तो आइए हम लोग देरी न करते हुए अपने सेशन को शुरू करते हैं। तो ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। shakespeare रोट, shakespeare ने क्या लिखा है? तो shakespeare ने रोमांटिक कॉमेडीज लिखी है। ठीक है, क्या लिखा है shakespeare ने? रोमांटिक कॉमेडीज। और कॉमेडी ऑफ ह्यूमर को किसने लिखा है? तो कॉमेडी ऑफ ह्यूमर के नाम से बेन जॉनसन को जाना जाता है। पूछ सकता है कि किसने कॉमेडी ऑफ ह्यूमर का टर्म दिया है, तो ये भी क्वेश्चन आप लोगों को याद रखना पड़ेगा। आइए थोड़ा सा देख लेते हैं इसके विषय में। In the given option romantic comedies were written by William Shakespeare. Shakespeare most classical inspired early comedy is the comedy of error. तो इनकी जो अर्ली कॉमेडी है तो कौन सी है? The comedy of error. Shakespeare's early comedies reveal in stories of amorous courtship in which plucky and admirable young woman played by a boy actor is paired off against her male wooer. अब हम लोग देखते हैं अपना अपना अगला क्वेश्चन। ये रहा अपना अगला question. The wisest, the brightest and the meanest is said of. तो ये लाइन किसके द्वारा किसके लिए बोली गई है? तो ये लाइन फ्रांसिस बेकन के द्वारा, सॉरी अलेक्जेंडर पोप के द्वारा फ्रांसिस बेकन के लिए बोली गई है। किसके लिए बोली गई है? फ्रांसिस बेकन के द्वारा बोली गई है। तो इसको किन्होंने किसने बोला है? तो अलेक्जेंडर पोप ने बोला है। आइए थोड़ा सा देखते हैं इसके विषय में। ये रहा।
देखो द ग्रेट क्लासिकल पोएट क्या थे वो पोएट? Alexander Pope. Alexander Pope को हम लोग क्या बोलते हैं? क्लासिकल पोएट के नाम से जानते हैं। Regarded as Francis Bacon as the wisest, the brightest and the meanest mankind. ठीक है, Bacon was not only the father of English essay, तो फ्रांसिस बेकन को और किस नाम से जानते हैं? तो फादर ऑफ इंग्लिश एसे के नाम से जानते हैं। और एसे के नाम से जान, फादर ऑफ एसे के नाम से जानते हैं तो वो मॉन्टेग को जानते हैं। But also the greatest writer of statesman, philosopher and political, politician. ठीक है, his essay are famous for their wit and aphoristic style. तो फ्रांसिस बेकन को और किस स्टाइल के लिए जानते हैं? तो अफोरिस्टिक स्टाइल के लिए भी इनको ही जानते हैं। आइए हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा अपना next question. Complete the following sentence by selecting the correct option. Shakespeare was born at, Shakespeare का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो shakespeare का जन्म स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवन में हुआ था। देखो यहाँ पर ऑन भी दिया है और अपॉन भी दिया है। अगर ये दोनों ऑप्शन मिल जाए तो हम लोग किसको प्रेफरेंस देंगे? तो स्ट्रैटफोर्ड अपॉन वाले से ऑप्शन को हम लोग प्रेफरेंस देंगे। अगर ये अपॉन वाला नहीं है तब हम लोग ऑन वाले ऑप्शन को हम लोग प्रेफरेंस देंगे। ठीक है, तो आइए थोड़ा सा देखते हैं इसके विषय में। ये देखो, Shakespeare was born at Stratford upon Avon. कहाँ पर जन्म हुआ था? Stratford upon Avon, Warwickshire, England में। According to record Holy Trinity Church, William Shakespeare was baptise on 26 April 1564। तो William Shakespeare का बैप्टाइजेशन कब हुआ था? तो 26 अप्रैल 1564 को हुआ था। बैप्टाइजेशन क्या होता है? तो क्रिश्चियनिटी में ए, नामकरण को बोलते हैं बैप्टाइजेशन। ठीक है, he produced most of his work known works between 1589 से 1613 तक। इनके जो वर्क आते हैं 1589 से 1613 के बीच में आते हैं। कुछ वर्क्स इनके इसमें दिए हैं, Romeo and Juliet, A Midsummer Night Dream, The Merchant of Venice and Hamlet. ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा अपना next question. Our bodies are our gardens to which our wills are gardener. तो ये line the above words from the speech, ये लाइन किसने बोला है? तो इस लाइन को बोला है यागो ने। यागो कहाँ बोलता है? ये ओथेलो में। कहाँ पर? ये ओथेलो में ये लाइन बोलता है। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं थोड़े से इसके विषय में। The above words have been taken from speech Iago in the tragedy Othello. कहाँ से? ट्रेजेडी ओथेलो से, by William Shakespeare. In this line Iago is reminding us that he is the ultimate master garden, gardener, so to speak, because he has such great control over himself and his actions.
We are also reminded that part of what makes Iago such a brilliant manipulator of Othello was his ability to plant the seeds of the doubt and jealousy in Othello's mind. ठीक है, तो ये रहा इसका एक्सप्लेनेशन। अब हम लोग देखते हैं अपना next question. What is the true of the Shakespeare sonnet? Shakespeare के सोनेट के लिए कौन सा इसमें सत्य है? तो इसका सही क्या हो जाएगा? It has three quatrain and a couplet. इसमें क्या होते हैं? तीन क्वाट्रेन और एक कपलेट होता है। एक क्वाट्रेन बराबर कितना होता है? चार लाइन का होता है और एक कपलेट दो लाइन का होता है। टोटल सोनेट में कितनी लाइन होती है? तो वो फोर्टीन लाइन होती हैं। ठीक है, पेट्रार्कन सोनेट में कितनी लाइन होती हैं? तो उसमें भी चौदह लाइन होती हैं, लेकिन वो ऑक्टेव एंड सेस्टेट में लिखा जाता है। ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट, सॉरी इसी में थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देखते हैं। देखो, देयर आर फोर्टीन लाइन्स। क्या है? Fourteen lines in Shakespeare sonnet. Shakespeare के सोनेट में कितने लाइन होती हैं? तो चौदह लाइन होती हैं। इसी को हम लोग इंग्लिश सोनेट के नाम से भी जानते हैं, शेक्सपियरियन सोनेट को ही। The first twelve line are divided into three quatrains. तो फर्स्ट फोर्टीन लाइन, थर्टीन, अरे ट्वेल्व लाइन होती हैं, तो वो किसमें बटी होती हैं? क्वाट्रेन में, विद फोर लाइन्स ईच, और जिसमें कि चार लाइन प्रत्येक में होते हैं। In three quatrain the poet establish a theme और problem and then resolved it in the final two lines called the couplet. Final की जो दो लाइन होती है उनको हम लोग किस नाम से जानते हैं? कपलेट से। The rhyme scheme is quatrain A B A B C D C D. तो उनकी क्या होती है? क्वाट्रेन की वो राइमिंग स्कीम होती है A B A B C D C D E F E F. और जो कपलेट की राइमिंग स्कीम होती है क्या होती है? जी जी होती है। This sonnet structure is commonly called in English sonnet. तो हम लोग इसको और किस नाम से जानते हैं? इंग्लिश सोनेट के नाम से जानते हैं, और द शेक्सपियरियन सोनेट अथवा शेक्सपियरियन सोनेट के नाम से भी जानते हैं। The Shakespearean sonnet is often used to develop a sequence metaphors और ideas. One is each quatrains, while the couplet offers either a summer or a new take on the preceding image or ideas. The first two quatrains might ask a single question which the third quatrains and the couplet will answer. ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा अपना next question. Who is known as the poets of poets? तो इस किसको जानते हैं पोएट्स ऑफ पोएट? तो जानते हैं एडमंड स्पेंसर को। किसको जानते हैं? एडमंड स्पेंसर को। थोड़ा सा देखते हैं इसके विषय में, एडमंड स्पेंसर के विषय में। Edmund Spenser is known as the poets, the poets poet.
कवियों के कवि, इसको क्या कह सकते हैं? कवियों के कवि। He is one of the most influential and important poet in the English language. He is primarily known for his Faerie Queene. ये किसके लिए जानते हैं? फेरी क्वीन के लिए जाने जाते हैं। Longest epic poem in English which can be read on a plethora of levels. Spenser invented the Spenserian stanza. Spenser ने क्या इन्वेंट किया है? तो स्पेंसरियन स्टेंजा। स्पेंसरियन स्टेंजा में कितनी लाइन होती हैं? तो वो 9 लाइन होती हैं। And only John Keats in the U of S T Angus and Percy Bysshe P Shelley, मतलब इसी इन्हीं को क्या कहते हैं? P B Shelley in his elegy to Keats Adonais have been able to produce long poem Spenserian stanza with equal level to poet powers. तो जॉन कीट्स और पी बी शेली ने स्पेंसरियन स्टेंजा में ही पोएम्स को लिखा हुआ है। आइए हम लोग देखते हैं अपना next question. Complete the sentence, the Globe Theatre was burn down. तो ग्लोब थिएटर कब जला था? तो 1613 में। कौन सा प्ले परफॉर्म हो रहा था? तो हेनरी एट। कौन सा परफॉर्म हो रहा था प्ले? हेनरी एट। किसके द्वारा लिखा गया था ये? William Shakespeare के द्वारा। यही वर्क shakespeare का अनफिनिश्ड वर्क भी माना जाता है, जिसको किसने कंप्लीट किया था? तो जॉन फ्लेचर ने उस वर्क को कंप्लीट किया था। आइए थोड़ा सा देखते हैं। The Globe was an English theatre noted for its performance by Shakespeare and his associate until it was reduced to ashes in 1613 June 29 June on this day history in 1613 the Globe Theatre burn. कब जला था? 29 जून को ये थिएटर जल गया था। तो हम लोग पहले बता चुके हैं कौन सा प्ले परफॉर्म हो रहा था, तो Henry eight. The famous Globe Theatre was built in 1599 by the brothers Cuthbert and Richard Burbage, who had inherited its predecessors, a theatre called the Theatre. This building had closed in 1597. कौन सी बिल्डिंग? ये वाली बिल्डिंग थी द थिएटर, ये बंद हो गई थी। उसी का दूसरा नाम क्या रखा गया था? ग्लोब थिएटर रखा गया था। In 1613 during a performance of Henry eight a cannon was used to make the king's entrance, which fatefully set fire to a beam, which turns ignited the theatre of the roof and so set alight the entire theatre. ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा अपना अगला question. What is the full name of the W H in Shakespeare sonnet. तो इनका फुल नाम क्या होता है? तो इनका नाम होता है विलियम हर्बर्ट। इनका क्या नाम होता है पूरा नाम? विलियम हर्बर्ट। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। देखते हैं, the full name of mister W H is Shakespeare sonnet is William Herbert. Certainly identifying the fair youth of William Herbert is dramatically more satisfying. The other fact that favor William Herbert is that it makes the composition of the sonnets occur later in Shakespeare's life. ठीक है, अब हम लोग देखते हैं थोड़ा सा आगे। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने आज के अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा अपना अगला question, how many sonnets are address to dark lady by William Shakespeare. Shakespeare ने डार्क लेडी के लिए कितने सोनेट डेडिकेट किए हैं? तो कितने किए हैं? 26। ठीक है, अगर 26 ऑप्शन में होगा और 28 होगा तो हम लोग डार्क लेडी के लिए कितना करेंगे? 26 करेंगे। अगर 26 ऑप्शन में नहीं होगा तो हम लोग किसको चूज करेंगे? 28 को चूज करेंगे। क्यों? क्योंकि जो लास्ट के दो, दो सोनेट है अपने, दो सोनेट, तो किसको डेडिकेटेड है? तो गॉड ऑफ क्यूपिड को, गॉड ऑफ क्यूपिड को। ठीक है, तो भी इसी में इंक्लूड हो जाते हैं। ठीक है, थोड़ा सा देख लेते हैं इसके विषय में। देखो, Shakespeare sonnet appear to tell the story of his anguished private life. 26 of 124 sonnet concern dark lady. Conspicuously not aristoc-, aristocratic, these sonnets are unabashed, unabashedly misogynist, full of the destruction power of lust. ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अपना next question, how many sonnets are dedicated to William W H by William Shakespeare. तो इसी को क्या बोलते हैं? विलियम हर्बर्ट। तो विलियम हर्बर्ट को कितने सोनेट डेडिकेट हैं? ट्वेंटी वन ट्वेंटी सिक्स। कितने डेडिकेट हैं सोनेट? 126। थोड़ा सा देखते हैं। There are many mysteries in the life of William Shakespeare and perhaps none is more interest, intrigues than the one the ini-, initiated himself when the published a collection of his sonnets in 1609. The sonnets, the greatest lyric sequence of love poem ever written, were published were 7 years before Shakespeare's death, sixteen zero, 1616. There are 154 sonnets in total. 126 son-, of them are addressed to W H Auden. तो कितने सोनेट W H Auden, W H को डेडिकेट? तो 126, एक से लेकर के 126 तक। ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने थोड़ा सा इसी में और। William Herbert is the Earl of Pembroke is known mister W H. इनको और किस नाम से जानते हैं? तो तो अर्ल ऑफ पेम्ब्रोक के नाम से भी इन्हीं को जानते हैं। ये भी पूछ सकता है इन फ्यूचर कभी। हम लोग देखते हैं अपना next question, Portia is the heroine of the play. तो shakespeare के कौन से प्ले में पोर्शिया हीरोइन रहती है? तो ये रहती है मर्चेंट ऑफ वेनिस। किसमें रहती है? Merchant of, sorry, Merchant of Venice, D option, Merchant of Venice. ठीक है, थोड़ा सा देखते हैं। Portia is the heroine of the play the Merchant of Venice. She is Shakespeare's most intelligent heroine. She is famous for her beauty and wealth. She is deeply anguished that she must marry only the man who chooses the single casket three which contains her portrait. और इसके करेक्टर देख लेते हैं। Antonio, Shylock, Gratiano, Bassanio, Bassanio, the Duke of Venice. ठीक है, हम लोग थोड़ा सा आगे देखते हैं। ये रहा आगे अपना अगला question. The lines age can not wither her nor custom stale her infinite variety. तो ये लाइन कहाँ पर आई है इसको बताना है। तो ये आई है एंटोनी एंड क्लियोपाट्रा। कहाँ पर आई है? एंटोनी एंड क्लियोपाट्रा में। देखते हैं थोड़ा सा। The above sentence is taken from the play Antony and Cleopatra by William Shakespeare, act second and scene second. ये आप लोग जरूर याद रखिए कहाँ पर लाइन आती है, तो ये एक्ट सेकंड और सीन सेकंड में आती है। In this sentence a friend of Antony remarked about Cleopatra that she is overwhelmingly attracted, attractive to man, not to so much because of her beauty as because of her fascinating unpredict-, unpredictability and range of moods. ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अपना next question. Who is known as the fourth witch in Shakespeare's women character? तो किसको जानते हैं फोर्थ विच के नाम से? तो लेडी macbeth को जानते हैं। देखते हैं थोड़ा सा इसके विषय में। Lady Macbeth is considered as the fourth witch in Shakespeare's women character. Lady Macbeth is whole unsexy speech align her with witchcraft and supernatural. Lady Macbeth is portrayed as a Vigoro, Virago, a brazen warlike woman. ठीक है, इसको और किस नाम जानते हैं? A brazen warlike woman and a manipulator.
Lady Macbeth is one of the Shakespeare's most infamous female character because she exerts as a great deal of influence over the event of the play and is the main instigator in the plot to kill king. ठीक है, किसको? किंग को मारने में मेन प्लॉट इसका ही रहता, मेन काम इसी का रहता है। In many respect Lady Macbeth is a classic female fatal. ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अपना next question. Fill in the gap. King Lear had daughter. तो किंग लियर के कितनी बेटियां होती हैं? तो तीन बेटी। कौन कौन सी होती हैं? एक होती है गोनरिल, गोनरिल, रीगन और कॉर्डेलिया। ठीक है, ये तीन पुत्रियां होती हैं किंग लियर के। देखते हैं थोड़ा सा इसके विषय में। In William Shakespeare tragedy King Lear, Lear has three daughters, Goneril, Regan and Cordelia, serve as a dramatic examples of good and evil. King Lear was the elderly king of Britain. तो किंग लियर कहाँ का किंग होता है? तो ब्रिटेन का किंग होता है। Deciding to effectively retard and divided his kingdom evenly between his three daughters. ठीक है, किन को बांटना चाह रहा था? तो वो तीनों पुत्रियों के नाम अपने साम्राज्य को बांटना चाह रहा था। अब देखते हैं हम लोग थोड़ा सा आगे। Regan and Goneril were the Lear's oldest daughters. जो रीगन और गोनरिल होती हैं राजा की ये दोनों बड़ी बेटियां होती हैं। Lear's youngest and more beloved daughter is Cordelia. जो किंग लियर की छोटी बेटी होती है कॉर्डेलिया होती है, जो किंग लियर से बहुत प्रेम करती है। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखो, when was the first complete collection of Shakespeare's play known as the first folio publish? तो shakespeare का फर्स्ट फोलियो कब आता है? तो 1623 में आता है। कब आता है? 1623 में आता है, जिसको किसने कहा था? होमिंग और कैंडल ने पब्लिश किया था। देखते हैं थोड़ा सा इसके विषय में। The first complete collection of Shakespeare's play known as the first folio was published in 1623. It is the major source of the contemporary text of the his plays. Shakespeare first play be published in Titus Andronicus 1594 was printed by the notorious pirate John Denter. कौन किए थे? John Denter. In 1632 a second folio, 1632 में सेकंड फोलियो आता है, was issued in and third folio आता है 1663 में एंड फोर्थ आता है 1685 में। ठीक है, तो इनके चारों फोलियो आप लोगों को याद रखना होगा। पहला कब आता है? 1623, दूसरा कब आता है? 1632, तीसरा कब आता है? 1663 और चौथा कब आता है? तो 1650।
ये चारों फोलियो में से एक फोलियो किसी न किसी एग्जाम में जरूर पूछ लेता है, तो इस पॉइंट को आप लोग जरूर याद रखिएगा। आइए हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा अपना next question, which of the Shakespeare's play is not by Shakespeare. तो इनमें से shakespeare का कौन सा प्ले नहीं है? मचाडो अबाउट नथिंग है, ठीक है, अ मिडसमर नाइट ड्रीम है, अ किंग हेनरी फोर्थ भी है, एडवर्ड सेकंड नहीं है। किसका है? तो ये क्रिस्टोफर मार्लो का वर्क है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं अपने थोड़ा सा इसके विषय में। The above option the only play Edward second is not work by William Shakespeare, it is a play which was written by Christopher Marlowe before his ultimately death, ठीक है। In fact the drama was in the past attributed to William Shakespeare. It was first open in पंद्रह सौ चौरानवे, played by the Earl of Pembroke men. The next record of its performance indicates that it was performed at the Red Bull in 1617 by Queen Elizabeth's according troops. ठीक है, हम लोग देखते हैं अपने अगले क्वेश्चन को। ये रहा अपना अगला question, who revised King Lear so that Cordelia could marry Edgar at the end. तो इसको कौन लिखता है? तो नोहम टेट। कौन लिखते हैं? तो इसको नोहम टेट लिखते हैं। थोड़ा से इसके विषय में देखते हैं, ये देखो Nahum Tate a poet laureate of England. तो नोहम टेट क्या रह चुके हैं? पोएट लॉरेट भी रह चुके हैं of England and playwright, graduated from the Trinity College Dublin. He wrote some plays of his own but best known for his adaptations of the Elizabethan playwrights. His version, version William of Shakespeare's King Lear, to which he gave a happy ending, Cordelia married to Edgar, held the stage well into 19th century. तो आप लोगों ने किंग लियर में देखा होगा कि लास्ट में किंग लियर और कॉर्डेलिया मर जाते हैं, लेकिन जो नोहम टेट के जो वर्क आता है उसमें अंत में कॉर्डेलिया की शादी किसके साथ करा देते हैं? तो एडगर के साथ वो करवा देते हैं। तो उसी को बोलते हैं हैप्पी एंडिंग। ठीक है, हम लोग देखते हैं थोड़ा से और इसके विषय में। He also wrote a libretto for Henry Purcell's opera Dido and Aeneas. Tate was the commissioned by the poet John Dryden to write the second part of the Absalom and Achitophel, 1682. Tate's best poem is the Panacea, A poem upon tea, ये पोएम किस पर है? टी पर है। 1700। He succeeded as the poet laureate in 1692। कब बनते हैं वो तो पोएट लॉरेट? 1692 में। और 1690 तक कौन रहते हैं? 1690 तक रहते हैं अपने जॉन ड्राइडन। अब हम लोग देखते हैं अपना अब अगला क्वेश्चन। ये रहा अपना अगला question. Stratford upon Avon is the place where Shakespeare was born, where it, it is located. तो जहाँ shakespeare का जन्म होता है वो कहाँ पर लोकेटेड है? तो वारविक शायर। कहाँ पर है? वारविक शायर। थोड़ा सा इसके विषय में देखेंगे नीचे, ये देखो, Stratford upon Avon is the beautiful town of the non metropolitan non metropolitan districts. Stratford on Avon situated in the state Warwickshire. यहाँ पर अपॉन कर लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पर ऑन की जगह अपॉन कर लीजिएगा। Warwickshire countryside on the bank of the river Avon. तो कहाँ पर है? एवन नदी के किनारे। The town is popular owing its status as a birth place of the playwrights and poet William Shakespeare. अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ले रहा अपना next question. All the world is the stage and all the men and women merely players. Who speak this line? तो इस लाइन को कौन बोलता है? तो ये जैक्स बोलता है। कहाँ पर बोलता है? तो एज यू लाइक इट में ये लाइन बोली जाती है, ठीक है, एज यू लाइक इट में, ठीक है। थोड़ा सा इसके विषय में देखते हैं। ये देखो कहाँ पर बोलता है, this line are spoken by Jacks as you like it in act second and scene seventh. ये पॉइंट जरूर याद रखिए, कहाँ पर बोले है? तो एक्ट सेकेंड और सीन सेवेंथ में। Jacks is the purely contemplative character in Shakespeare's As You Like It. Jack's role in the play As You Like It, it like an observer rather than the an actor. Duke Senior considered Jacks as a moral philosopher. ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अपना next question. To which work of his own Shakespeare called the first year of invention. तो shakespeare किस कौन से वर्क बोले हैं? तो ये वीनस एंड एडोनिस को बोले हैं, the first year of invention. थोड़ा सा इसके विषय में देखते हैं। Shakespeare is in his dedication of Venus and Adonis describe the work as the first year of my invention. This mythological erotic poem was published in 1593 with the dedi-, dedication of Henry Wriothesley, Earl of Southampton. किसको डेडिकेट? तो ये हेनरी हर्सले अथवा अर्ल ऑफ साउथहैम्पटन को ये पोएम डेडिकेटेड है।
The dedication of Hotsley include mention of the poem itself as the first year of my invention. ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा अपना next question. Who wrote tiger shirt wrapped in player's hide about shakespeare? तो ये लाइन किसने लिखा है shakespeare के विषय में? तो इसको लिखा है रॉबर्ट ग्रीन ने। किसने किया है? रॉबर्ट ग्रीन ने। थोड़ा सा देखते हैं इसके विषय में। देखो, Robert Greene, one of the most famous and popular writers when Shakespeare was first beginning his career, said this famous quotes about Shakespeare, for there is an upstart crow beautified with our feathers that with his tiger shirt wrapped in a player's hide. तो ये लाइन रॉबर्ट ग्रीन की है। ये लाइन बहुत बार पूछी जा चुकी है, तो इस लाइन को आप लोग कहीं नोट करके रख लीजिए, इसको बार-बार पढ़िएगा जरूर। आइए हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा अपना next question. Which are the following flowers does not mad Ophelia not give away? तो कौन सा? वायलेट। ठीक है, वायलेट। थोड़ा सा इसके विषय में देखते हैं। देखो, the meaning of Ophelia is flowers is more suggested than defined. It is important to remember that each of the flower has many different meaning and one must consider the meaning that best first the context of the play. The flowers named violet given to no one symbolized faithfulness and connected to death. थोड़ा सा और देखते हैं इसके विषय में। Rosemary given to Laertes with the meaning of the remembrance. Pentheus given the lotus for the thoughts referred back to his earlier views on Hamlet's love for Ophelia. Columbinus is also given a either gratitude for the Claudius, symbol of the ingratitude of forsaken lovers and a cuckoldry. ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा अपना next question. In which country is the story Othello set? तो स्टोरी, ओथेलो की सेटिंग कहाँ होती है? तो वो वेनिस की सेटिंग होती है। इसी को हम लोग क्या जानते हैं? मूर ऑफ वेनिस के नाम से भी जानते हैं। आइए थोड़ा सा देखते हैं। ये देखो, Venice is a large city in the north of Italy and the setting of the many of Shakespeare's play. Only the first of the act of Othello takes place in Venice. Significant events in Venice include Brabantio's discovery of the, his daughter's love for Moor. Shakespeare's work कौन कौन से shakespeare वर्क हैं उनको भी देख लेते हैं। कॉमेडीज कौन कौन सी हैं? As You Like It, Cymbeline, Love's Labour Lost, The Merchant of Venice, Much Ado About Nothing, The Tempest. ये क्या है shakespeare की? ये कॉमेडीज है। shakespeare के हिस्ट्री प्लेस देखते हैं कौन कौन से हैं। King John, Richard second, Richard third, Henry fifth, ठीक है। और ट्रेजेडीज कौन कौन सी है? तो मुख्य hamlet, macbeth, Othello and King Lear. Poetry कौन कौन सी है इनकी? तो इनके सोनेट हैं। सोनेट कितने हैं? 154 सोनेट लिखे हैं, ठीक है। The Rape of Lucretia and Venus and Adonis, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who wrote lilies that foster smell far worse than weeds? तो ये लाइन किसने लिखा है? तो ये William Shakespeare ने लिखा हुआ है। थोड़ा सा देखते हैं, ये देखो, the above quotes line is written by William Shakespeare in his sonnet, sonnet number 94। तो ये पूछ सकता है ये लाइन कहाँ पर है, तो सोनेट नंबर 94 में है। This sonnet is often considered the most puzzling sonnet. इस सोनेट को और किसके नाम से जानते हैं? तो पजलिंग सोनेट के नाम से भी जानते हैं। फॉर इस न्यूमरस मेटाफर, ठीक है, इसमें न्यूमरस मेटाफर का यूज हुआ है। The metaphors are complex, intertwined and deeply ambiguous. Line 14 speak of the flowers lilies, ठीक है। थोड़ा सा और देखते हैं इसके विषय में। The entire sonnet may be read of sorts, the answer being a charge against the fair lord and having committed such deeds as have made him the sorest of all, ठीक है। The total number of sonnets written by William Shakespeare 154। Shakespeare ने कितने सोनेट लिखे हैं? 154 सोनेट लिखे हैं। अब हम लोग देखते हैं अपना next question. Elsinore in Denmark in the source of the Shakespearean play. तो कौन सी प्ले में shakespeare की डेनमार्क की सेटिंग होती है? वो भी एल्सिनार से तो होती है hamlet. कहाँ से होती है? hamlet का ये कैसल माना जाता है। थोड़ा सा इसके विषय में देखते हैं। देखो, William Shakespeare one of the most popular play Hamlet. Hamlet is tells the story of the young prince in Denmark and takes place at the castle in the town Elsinore. The setting of the Shakespeare's play Hamlet is the fictional town Elsinore, which is also the name of the castle. देखो एल्सिनार को क्या कैसल है ये, ठीक है। Reference, uh, referred, reference in Hamlet. The actual name of the castle refer, referred in the play is क्रॉगबर्ग कैसल। ठीक है, क्रॉनबर्ग कैसल। अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट, इसी में Kronborg Castle was the built in 1574। The four great tragedies of William Shakespeare, Hamlet, Macbeth, Othello and King Lear. अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा अपना next question. Frailty thy name is women, this remark is made by. तो ये लाइन कौन बोलता है? तो ये hamlet बोलता है। कहाँ पर? hamlet में। किसके लिए बोलता है? तो अपनी मदर गेर्ट्रूड के लिए बोलता है। Frailty thy name is women, this remark is made by Hamlet. Hamlet is angry that his mother Gertrude has married his uncle Claudius within a month of his father's death. The speech generalizes the attribution of the weakness of the character from one particular woman to womankind. ठीक है, देखते हैं। Othello is the tragedy by William Shakespeare. King Lear is a tragedy by William Shakespeare. Macbeth was set in Scotland. Macbeth की सेटिंग कहाँ है? तो वो स्कॉटलैंड में इसकी सेटिंग है। अब हम लोग देखते हैं अपना next question, the father of essay. तो फादर ऑफ एसे किसको जानते हैं? तो मॉन्टेग को जानते हैं। किसको जानते हैं? मॉन्टेग को जानते हैं। इंग्लिश एसे, सॉरी यहाँ पर क्या है? इंग्लिश एसे। तो इंग्लिश एसे के लिए कौन जाना जाता है? तो बेकन। लेकिन एसे के लिए कौन जाना जाता है? तो वो मॉन्टेग को जाना जाता है। लेकिन यहाँ पर क्या है? इंग्लिश एसे। तो इंग्लिश एसे के लिए किसको जानते हैं फादर के रूप में? तो फ्रांसिस बेकन को जानते हैं। थोड़ा सा देखते हैं उसके विषय में नीचे। Francis Bacon is the father of English essay. His essay are famous for their wit and aphoristic style. Most of the lines from his essay have always been acclaimed as the immortal quotes, like revenge is a kind of wild justice, which the more man's nature runs to the more ought law to weed it out. His essay have become the classic of the English language. They won this position of not due to their subject rather than matter, but for their unique style and linguistic literary taste. Bacon rightly called the father of English essay, as Hughes Walker says. किसके द्वारा कहा गया है? ह्यूज वॉकर के द्वारा ये शब्द कहा गया है। Bacon is the first English essayist. क्या कहा गया है इनके द्वारा? Bacon is the first English essayist. और थोड़ा सा इसके विषय में देखते हैं नीचे, ये देखो, He borrowed the general conception of the his essay from the French writer philosopher किससे? मॉन्टेक्स। तो ये कहाँ से इन्फ्लुएंस हुए थे फ्रांसिस बेकन? तो मॉन्टेक्स से इन्फ्लुएंस हुए थे। In his essay he deals variety of Subject and ignorance, not sure of the knowledge and the experience. He deals with different themes as love, marriage and single death, adversity, parents and children, garden, travel, etc. The first edition of Francis Bacon essay appeared in 1597। तो से बेकन का पहला एसे कलेक्शन कब आता है? तो 1597 में। And it had only 10 essay. इसमें कितने एसे थे? तो ओनली 10 थे। Bacon called them the fragment of my conceits. ठीक है, तो इसको क्या बोला फ्रांसिस बेकन ने? Fragment of my conceits. In 1625 the third edition essay was brought. तो इनका थर्ड एडिशन कब आता है एसे का? तो आता है 1625 में। सेकंड कब आता है? 1612 में आता है। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा अपना next question. Come thou mortal witch with the sharp teeth, this not intricate in which book of the above line here occur. तो किस पे ये लाइन आई है? तो ये आई है ऑप्शन ए, क्लियोपाट्रा में। ठीक है, कहाँ पर आई है? क्लियोपाट्रा में। थोड़ा सा इसके विषय में देख लेते हैं। Come thou mortal wretch with thy sharp teeth, this not intricate, the above line occur from Antonio and Cleopatra, historic, uh, historically traced by William Shakespeare. तो क्या हिस्टोरिकली प्ले इसको भी माना जाता है। अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा अपना next question. In which Shakespearean play does the following occur? ये लाइन कहाँ पर आती है? The bright day is done, the bright day is done and we are for a dark. तो ये लाइन कहाँ पर है? तो ये लाइन अपनी एंटोनियो एंड क्लियोपाट्रा में ये लाइन है। ठीक है, हम लोग देखते हैं अपने थोड़ा सा इसके विषय में। ये देखो, the bright day is done and we are for a dark, this line are occurred Antonio and Cleopatra, which is a famous Roman play. क्या है ये? फेमस रोमन प्ले के नाम से भी जाना जाता है। अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा अपना next question. Shakespeare's Tempest is a, Shakespeare की जो टेम्पेस्ट वो क्या कहलाती है? तो ट्रेजी कॉमेडी कहलाती है। इसको और shakespeare का ये लास्ट वर्क भी जानते हैं इसी को, इसको ही हम लोग स्वान सांग के नाम से ही जानते हैं। हम लोग देखते हैं थोड़ा सा इसके विषय में। Shakespeare the Tempest is tragicomedy. The play was first published in first folio 1623। First publish कब हुआ था? 1623 में। अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा अपना next question.
Who described the idyll Commonwealth the Tempest? Commonwealth Tempest में कौन डिस्क्राइब करता है? तो वो करता है गोंजालो। कौन करता है? गोंजालो। एक गोंजैगो है, गोंजैगो करेक्टर तो वो किसमें है? hamlet में है, प्ले विद इन प्ले में है। ठीक है, यहाँ पर ये गोंजालो है। हम लोग थोड़ा सा देखते हैं इसके विषय में। देखो, Gonzalo describe the idea Commonwealth in the Tempest in which there would be not private property, no magistrate, no labor and no inequalities of rank. The term utopia first appeared less than the 100 years before Shakespeare wrote The Tempest. Thomas More, Thomas More ने यूटोपिया को कॉइन किया था। रोट यूटोपिया इन लैटिन सो 1516 में। कब लिखा था? तो 1516 में यूटोपिया को लिखा था। किसने लिखा था? थॉमस मोर ने लिखा था। Thomas More introduced the word utopia to name a fictional island that was in idea Commonwealth. ठीक है, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In which play of Shakespeare has presented a royal criminal? क्या अ रॉयल क्रिमिनल? तो किसमें रॉयल क्रिमिनल आता है? तो आता है रिचर्ड सेकंड में। ठीक है, इसी को हम सिंगल करेक्टर प्ले भी इसी वर्क को जानते हैं। Shakespeare presented royal criminal in the famous play Richard third. William Shakespeare play Richard third can indisputably be called his masterpiece. Richard's line, I am determined to prove a villain. ठीक है, क्या है ये लाइन? बहुत फेमस लाइन है, I am determined to prove a villain. Foreshadow Shakespeare's intent for the whole play. अब हम लोग देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। ये रहा अपना next question. O take, O take those lips away, the above line are akin. तो ये कहाँ पर आती है? मीजर फॉर मीजर में ये लाइन आती है। O take, O take those lips away, measure for measure में आती है। थोड़ा सा इसके विषय में देखते हैं। देखो, O take, O take, नहीं, take, O take those lips away, the above line occur in Measure for Measure written by William Shakespeare and it was listed as a comedy. ये इस किसके नाम से जानते हैं? तो ये कॉमेडी है shakespeare की।
Shakespeare for Measure for Measure is often called the Shakespeare most problem play. इसको और किस नाम से जानते हैं? तो प्रॉब्लम प्ले के नाम से भी जानते हैं। The most important character in the the drama are the Vincentio Duke of Venice, Angelo Lord deputy in the Duke's absence of Claudio, young gentleman of Vienna, Juliet beloved of the Claudio and Isabella Claudio sister. ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट इसके करेक्टर हैं। आइए हम लोग देखते हैं अपना next question, who is Hamlet's beloved in Hamlet. तो hamlet से कौन प्रेम करता है? तो वो ओफेलिया करती है। कौन करती है? ओफेलिया। ओलिविया किसमें रहती है? ट्वेल्थ नाइट में रहती है। पोर्शिया किस किसमें रहती है? तो मर्चेंट ऑफ वेनिस में रहती है। कोर्डेलिया किसमें रहती है? तो वो किंग लियर में रहती है। किसकी? किंग लियर की सबसे छोटी बेटी होती है। तो किंग फ्रांस से ये शादी करती है। आइए थोड़ा देखते हैं इसके विषय में। Ophelia is the Hamlet's beloved in Hamlet. Hamlet is the tragedy written by William Shakespeare. ये देखो, Hamlet is the prince of Denmark. Hamlet's father was King Hamlet and his mother was Gertrude. तो इसकी मदर का क्या नाम होता है? Gertrude. Hamlet is Shakespeare's longest play and among the most popular and influential tragedies in English literature. Ophelia is the fictional character in the play Hamlet by William Shakespeare. She is a young noble woman of Denmark, daughter of Polonius, sister of Laertes, and potential wife of Prince Hamlet. ठीक है, अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ये रहा अपना अगला question, what could be the tragic flaw of Hamlet. तो hamlet का ट्रेजिक फ्लॉ क्या होता है? वोल्टिंग एम्बिशन, यहाँ पर ये ऑप्शन गलत दिया गया है। ठीक है, यहाँ पर ये ऑप्शन गलत दिया गया है। तो उसका क्या होता है, ए, इसी में उसने क्या किया था, डिले इन एक्शन। इसको अब हम लोग और भी जान सकते हैं। अगर इसका यहाँ पर ये ऑप्शन मान लेता, बी मान लेता, तो बी कहीं तक सही बात सही था, यहाँ पर बी सही हो सकता था, क्योंकि ओडिपस कॉम्प्लेक्स, ओडिपस कॉम्प्लेक्स क्या होता है, तो पुत्र का प्रेम पिता के लिए होता है, तो ये ओडिपस कॉम्प्लेक्स भी रख सकते थे। ठीक है, लेकिन इसका जो अल्टीमेट एम्बिशन ये किसका है, तो ये macbeth का है। ठीक है, ये किसका है, macbeth का है, इसलिए ये आंसर यहाँ पर ये गलत माना गया है। ठीक है, इसको देख लेते हैं।
Vaulting ambition could be tragic flaw of Hamlet, यहाँ पर भी वो गलत ही लिखा है। hamlet वोल्टिंग एम्बिशन, ठीक है, ये क्या है, ये देखो यहाँ पर लिखा है lead his downfall as the sinks further and further into murder and that if he had not been so ambitious we would have avoided the this tragedy, ठीक है। The tragic flaw of the characters of the tragic hero that causes of the contribution of the his downfall. The flaw can be poor judgment, pride, weakness or ambition. Hamlet's tragic flaw is the delay in the, ये देखो यहाँ पर क्या है, ये इसका मेन ट्रेजिक फ्लॉ है, delay in evening his father's death, ठीक है। यहाँ पर डिले इन एक्शन, यहाँ पर क्या होता है, डिले इन एक्शन होता है। हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, ये रहा अपना अगला question, in which play of Shakespeare does Adam occur. तो एडम कहाँ पर आता है, तो ये एज यू लाइक इट में आता है। थोड़ा सा हम लोग इसके विषय में देखेंगे। देखो Adam appear in As You Like It which is famous play of Shakespeare. Adam Orlando appear in the orchard of Oliver's house in scene first, कहाँ पर, सीन फर्स्ट में। अब हम लोग देखते हैं अपना next question, complete the sentence. Shakespeare has written historical plays. Shakespeare ने कितने हिस्टोरिकल प्लेस लिखे हैं, तो बाय नेम 7। कितने लिखे हैं, बाय नेम 7। यहाँ पर ये आंसर गलत है, बाय नेम 7 लिखे हैं। अगर बाय नेम पूछ ले तो सा-, 7 पे लिखा है, लेकिन बाय नंबर पूछ ले तो 10। कितने लिखे हैं, 10 हिस्टोरिकल प्ले लिखे हैं। तो उन 10 को हम लोग देख लेते हैं कौन कौन से हैं। देखो shakespeare हैज रिटन, यहाँ पर 6 फिर गलत लिख दिया है, 7, ठीक है, क्या कितने, 7 historical plays. King Henry fourth part first part second, ठीक है, King Henry fifth, King Henry sixth part first part second and part third, Henry eight, King John, ठीक है, Richard second and Richard third. यहाँ पर रिचर्ड थर्ड का नाम मेंशन नहीं किया तो रिचर्ड थर्ड भी shakespeare ने ही लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये shakespeare के 10 बाय नेम 7 बाय नंबर 10, ठीक है। इस पॉइंट को आप लोग जरूर याद रखिएगा। अब हम लोग थोड़ा सा और इसके विषय में देखते हैं। देखो Shakespeare tragic theme plays are Antony and Cleopatra, Coriolanus, Hamlet, Julius Caesar, King Lear, Macbeth, Othello, ठीक है। shakespeare क्या है, ये ट्रेजिडीज है। अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आज का अपना सेकेंड लास्ट क्वेश्चन होगा। इसके बाद shakespeare यहीं से खत्म हो जाएंगे और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे जॉन मिल्टन को, ठीक है।
तो ये रहा आज का अपना अगला question. Shakespeare history plays altogether deal with a period of. Shakespeare के जो प्लेज होते हैं वो कितने वर्षों को कवर करते हैं? तो वो कितने करते हैं? 350 ईयर को। ठीक है, कितने ईयर को? 350 ईयर को कवर करते हैं। हेनरी एट से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, हेनरी एट से स्टार्ट करते हैं, वहीं से अपना साढ़े तीन सौ ईयर तक उनका ये जो हिस्ट्री पे लिखते हैं वहीं से लास्ट तक लिखते हैं। आइए थोड़ा सा इसके विषय में देखते हैं। देखो, William Shakespeare history plays altogether deal with a period approximately 350 years from 1199 से 1547 तक। ठीक है, Shakespeare history plays common to 10 works which deal with event in English history occur cover the period from the 1199 से until 1547। William Shakespeare wrote 37 plays in different genre, tragedy, history and comedies. ये रहा आज का अपना अंतिम क्वेश्चन। और shakespeare आज से घटना चक्र के अपने shakespeare यहाँ से आज खत्म हो जाएंगे। उसके बाद हम लोग, जैसे कि हम लोग बता चुके हैं कि इसके बाद हम लोग जॉन मिल्टन को पढ़ेंगे। In which play Shakespeare play does Curran appear? Curran कहाँ पर आते हैं? तो ये किंग लियर पर आते हैं। थोड़ा सा इसके विषय में देख लेते हैं। Curran is the character of Shakespeare's great tragedy King Lear. He plays the role of courtier in the play. He advised Edmund the Regan Cornwall will arrive shortly at the Gloucester Castle. तो हम लोगों ने shakespeare की महत्वपूर्ण सीरीज पढ़ी घटना चक्र से, और घटना चक्र जिन स्टूडेंट्स के पास वो बुक ना हो तो घटना चक्र आप लोग परचेज कर लें और उससे आप पढ़ें। इससे कम से कम 40% आपके किसी भी परीक्षा में आने की संभावनाएं रहती हैं। तो आज से हम लोग shakespeare को यहीं से ख़त्म करते हैं घटना चक्र बुक से। आगे हम लोग कोई दूसरी बुक को ले गए और वहाँ पर भी shakespeare को पढ़ेंगे। तो अब हम आगे पढ़ेंगे जॉन मिल्टन को। तो आप लोगों को चैनल में बने रहने के धन्यवाद। जिन दोस्तों ने अभी चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करें और ये वीडियो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें। और हाँ, बेल की घंटी को दबाना मत भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। तब तक के लिए थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।